मित्रो विशेश समय पर साधना करने का विशेश महत तो होता है यदि हम विशेश समय पर गायत्री की शाधना करते हैं तो उसका लाव हमें कई गुना ज़्यादा पराप्त होता है इसलिए हमारे रिसी मुन्यों ने जो दो नौरात्री आती है एक आस्वे नौरात्री और एक चैतर की नौरात्री इनमें गायत्री शाधना का विशेश रूप से महत बताया है इन समय पर यदि हम गायत्री की शाधना करते हैं तो निश्चित रूप से हमें कई गुना ज़्यादा लाव राप्त होता है यहों तो चार नौरात्री बताई जाती है दो आस्वे और चैतर की नौरात्री और दो जो है वो गुप्त नौरात्री की रूप मनाई जाती है गुप्त नौरात्री में प्राया लोग तांत्रिक साधना ज़्यादा करते हैं विस्वेस रूप से आस्वन और चेंतर की नौरात्रे में एदि आप गाहित्री की साधना करते हैं, लगो अनुस्ठान जिसमें किया जा सकता है, नौदन का, चौबीस जार का अनुस्ठान, तो निस्चित रूप से आपको गाहित्री मंतर कई गुना ज्यादा फलित होगा। अनुस्ठान